Hello Everyone Aaj की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ThrombophobGel के बारे में, जो कि इस जेल का इस्तेमाल एंटीकोगुलेंट के रूप में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं ThrombophobGel के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशन का क्या वर्क है, कौन कौन से पर्पज़ों में यूज़ किया जाता है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं ThrombophobGel, जो कि जायडस कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। बीस ग्राम की पैकिंग होती है और डेढ़ सौ रुपये की प्राइस में बहुत ही आसानी से आपको अवेलेबल हो जाता है। हमने यहाँ बहुत ही बेसिक डिटेल के बारे में जाना ThrombophobGel के बारे में। अब बात करते हैं ThrombophobGel में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको एक ही कॉम्बिनेशन मिलता है, हेपरिन सोडियम, जो कि एक तरीके का एंटीकोगुलेंट और एंटी प्लेटलेट्स के क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। हेपारिन का कौन कौन से पर्पजों में यूज किया जाता है, तो इसका इस्तेमाल ब्लड क्लोटिंग होने की प्रॉब्लम होती है तो उन सभी कंडीशनों में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। जैसे कि नसों में क्लोटिंग हो जाने की समस्या हो जाती है, गांठ बन जाता है, तो उनको यह गलाने में काफ़ी मददगार होता है। इसके साथ ही साथ सर्जरी होने से पहले भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, जो कि ब्लड में किसी प्रकार की क्लोटिंग ना हो तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। इंजेक्शन फॉर्म में या टैबलेट फॉर्म में इसे इस्तेमाल करते हैं और यह जेल फॉर्म में है, टॉपिकल फॉर्म में है, तो यह सिर्फ और सिर्फ बाहरी इस्तेमाल के लिए है। तो यह नसों में गांठ बन जाने की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, या किसी प्रकार की इंजेक्शन लगाने के बाद वह गांठ बन गया है तो उन सभी कंडीशनों में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो इन सभी पर्पज़ों में इसे वेंस में या आर्टरीज में ब्लड क्लोटिंग होने की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में इसे यूज़ किया जाता है। इनके यह फ़ायदे होते हैं। बात करें इसके क्या यूसेज हैं, तो आप इसे दिन में एक से दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ भी आपको इफेक्टेड एरिया है, क्लोटिंग एरिया है, तो वहाँ पे आप इसे एक से दो मिनट तक आप उस इफेक्टेड एरिया पे रब कर सकते हैं। क्या साइड इफेक्ट है, अगर आपके इसके लगाने के बाद आपको जलन होता है, इचिंग होती है, खुजली हो रहा है, तो उन सभी कंडीशनों में आपको यह सूट नहीं कर रहा और आपको यह इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। साइड इफेक्ट की बात करें तो अगर आपको सूट नहीं किया है तो यह सभी बातें हो सकती हैं। किसे नहीं लेना है, pregnant lady, breast feeding mother, या आपको किसी भी प्रकार का कोई दवा चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में एक बार डॉक्टर या फार्मेसी से जरूर कंसल्ट करें, उसके बाद ही इस्तेमाल करें। यह एक तरीके का शेड्यूल एच ड्रग्स है जो कि डॉक्टर की सलाह और रेख देख के बाद ही इस्तेमाल किया जाता है। तो यही था ThrombophobGel के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.